Hello friends, YouTube channel Star Computer Point Plus में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा आप लोग जानते हैं कि माउस में दो बटन होता है, एक लेफ़्ट और एक राइट, और ज़्यादातर यूज़ किया जाता है लेफ़्ट बटन का और राइट बटन का यूज़ बहुत कम होता है। तो जब लेफ़्ट बटन का ज़्यादा यूज़ किया जाता है तो ये जल्दी कभी-कभी ख़राब हो जाता है और राइट बटन का यूज़ कम होता है तो वो जल्दी ख़राब नहीं होता है। लेकिन जब ज़्यादा यूज़ होने के कारण लेफ़्ट बटन हमारा जल्दी ख़राब हो जाता है तो नया माउस लेना पड़ता है, उसको फेंकना पड़ता है और नया माउस लेना पड़ता है। लेकिन आज मैं एक माउस की ऐसी सेटिंग बताऊंगा कि वो सेटिंग्स अगर आप अपने माउस में कर देते हैं तो वो उस माउस को और भी कुछ दिनों तक आप यूज़ कर सकते हैं और उसको फेंकना नहीं पड़ेगा। तो आइए देखते हैं कि कैसे सेटिंग करना है। सेटिंग करने के लिए स्टार्ट बटन पे जाना है और यहाँ पर कंट्रोल पैनल, यानी यहाँ पर देख सकते हैं ये कंट्रोल पैनल है। कंट्रोल पैनल को खोलेंगे और कंट्रोल पैनल खोलने के बाद यहाँ पे हार्डवेयर एंड साउंड्स है, इसको ओपन करना है। और ओपन करने के बाद यहाँ से माउस है, माउस पे क्लिक करते हैं और माउस पे क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन यहाँ पे ये है, यहाँ पर अभी देख रहे हैं यहाँ पर माउस का लेफ्ट और राइट दोनों बटन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे लेफ्ट, यानी यहाँ पे लेफ्ट कलर दिखाई दे रहा है, यानी माउस का इस समय लेफ्ट बटन काम कर रहा है। और अगर यहाँ पर ये switch primary and secondary button लिखा हुआ है, माउस के लेफ्ट बटन को प्राइमरी बटन कहते हैं और राइट बटन को सेकेंडरी बटन कहते हैं। तो अगर इस समय यहाँ पे प्राइमरी बटन यानी लेफ्ट बटन ऑन है, अगर ये बॉक्स बना हुआ है, अगर इसको हम टिक कर देते हैं इस तरह से, तो देख रहे हैं लेफ्ट बटन से ये शिफ्ट हो गया राइट बटन, यानी प्राइमरी बटन से वो सेकेंडरी बटन में चला गया। यानी जो लेफ्ट बटन से काम हो रहा था अब वो हमें राइट बटन से करना होगा। तो इस तरह से <coughs> और जो राइट बटन से काम हो रहा था वो लेफ्ट बटन में आ जाता है। तो यहाँ से इसको टिक करके हम स्विच मतलब प्राइमरी से सेकेंडरी और सेकेंडरी से प्राइमरी चेंज कर सकते हैं। इसको हमने टिक कर दिया और टिक करने के बाद, अब टिक करने के बाद यहाँ चूँकि राइट बटन हो गया तो अब हमें ये लेफ्ट बटन से अप्लाई नहीं होगा। अब हमें कौन सा बटन प्रेस करना पड़ेगा, राइट बटन। चूँकि यहाँ से राइट हमने चेंज कर दिया तो जहाँ भी यूज़ करना होगा अब राइट बटन इस तरह से यूज़ होगा। और फिर अप्लाई करके ओके, और ओके करने के बाद फिर इसको बंद करते हैं। अब जब भी हमें कोई काम करना होगा, अब हमारा लेफ़्ट बटन से नहीं होगा, हमें राइट बटन से करना होगा। जैसे ये my computer open करना है तो अब लेफ़्ट बटन दबाएंगे तो ओपन नहीं होगा। इसमें हमें चूंकि हमने चेंज कर दिया है बटन, तो राइट बटन यानी राइट बटन से डबल क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से ओपन हो जाएगा। इसको ओपन करना है तो राइट बटन यूज़ करना पड़ेगा, राइट बटन दबाना पड़ेगा, प्रेस करना पड़ेगा राइट बटन, इस तरह से खोल सकते हैं। कोई फाइल खोलना है यानी सब काम अब हमें राइट बटन से करना पड़ेगा। तो इस तरह से चूंकि हमारा लेफ्ट बटन ख़राब हो जाता है तो इस तरह से हम चेंज करके अपना सारा काम हम राइट बटन से यूज़ कर सकते हैं। इस तरह जैसे ये खोलना हुआ फिर राइट बटन, इसको बंद करना हुआ तो भी राइट बटन प्रेस करते हैं। यानी अब सब काम हमें राइट बटन से करना पड़ेगा क्योंकि हमने चेंज कर दिया है। फिर वा, फिर वापस उसी में हमें लेफ्ट बटन में करना है तो फिर से वापस स्टार्ट में बटन, स्टार्ट बटन के बाद फिर कंट्रोल पैनल, और कंट्रोल पैनल के बाद फिर हार्डवेयर एंड साउंड्स, और फिर माउस पर क्लिक करते हैं। और माउस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से फिर ये टिक है, अब यहाँ पे चूँकि राइट बटन है फिर इसको टिक को ऑफ कर देते हैं राइट बटन से, और जो ही टिक को ऑफ करते हैं तुरंत हमारा फिर लेफ्ट बटन में आ जाता है। और जब भी हमें फिर काम करना होगा तो हम फिर लेफ्ट बटन से काम कर सकते हैं। और अब फिर अप्लाई करना है, चूँकि हमने लेफ्ट कर दिया है तो फिर अप्लाई करेंगे तो अब राइट बटन से नहीं होगा, अब फिर लेफ्ट बटन होगा। इस तरह से यहाँ से अगर हम टिक करते हैं तो हमारा सारा काम राइट बटन से होगा। अगर इस टिक को हटा देते हैं यानी अनटिक कर देते हैं तो फिर सारा काम हमारा लेफ्ट बटन से होने लगता है। तो इस तरह से माउस के बटन की सेटिंग करके हम लेफ्ट बटन का सारा फंक्शन राइट बटन पर कर सकते हैं और राइट बटन का सारा फंक्शन लेफ्ट बटन पर चेक कर चेंज कर सकते हैं। और फिर इसको अब चूंकि हमारा लेफ्ट बटन हो गया तो अगर हमें क्लोज भी करना है तो फिर लेफ्ट बटन प्रेस करते हैं। अगर my computer open करना है तो भी लेफ्ट बटन प्रेस करेंगे और इसको खोलना है तो भी लेफ्ट बटन, और वहाँ से चेंज कर देंगे तो फिर राइट बटन हो जाएगा। तो ये रहा सेटिंग जिसके द्वारा आप अपने माउस के बटन को चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर इस तरह की और सेटिंग्स को आप जानना चाहते हैं तो सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे जितने वीडियो जितनी जानकारी आ, हम अगर इस चैनल पे अपलोड करेंगे तो वो जानकारी सीधे आपके पास पहुंच जाएगी। और ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।